नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल The duetube में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं अगस्त के महीने में कौन सी कंपनी ने अपनी कितनी गाड़ियां बेची और साथ ही आप बताएंगे उस कंपनी का प्रेजेंट मार्केट शेयर। दोस्तों, बहुत सी ऐसी companies हैं जिनका मार्केट शेयर अगस्त के महीने में बहुत ही कम हो गया है और कुछ ऐसी भी companies हैं जिनका मार्केट शेयर थोड़ा सा बढ़ गया है। शुरू करते हैं फिफ्टींथ पोजीशन से। तो फिफ्टींथ पोजीशन पे आई है French car manufacturer Citroen. Citroen ने 7 अप्रैल 2021 को अपनी पहली गाड़ी Citroen C five Aircross को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया था और इसके ओवर प्राइस होने की वजह से ये लोगों को पसंद नहीं आई, जिस वजह से जुलाई में इसकी टोटल सेल थी सिर्फ 40 यूनिट्स की। वहीं इसकी अगस्त की सेल्स देखें तो अगस्त के महीने में भी इस गाड़ी की सिर्फ 50 यूनिट से बिकी हैं। बात करें कंपनी के मार्केट शेयर की तो कंपनी का मार्केट शेयर अभी है 0.0% का। पोजीशन पे आई है फिएट क्रिसलर ऑटोमोबाइल्स। इस कंपनी के अंडर jeep और फिएट मोटर्स आते हैं। इस कंपनी ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी 909 यूनिट्स की और वहीं अगस्त के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स है एक हज़ार एक सौ तिहत्तर यूनिट्स की। बात करें कंपनी के मार्केट शेयर की तो जुलाई के मंथ में इस कंपनी का मार्केट शेयर था 0.2 परसेंटेज का, जो बढ़ के हो गया है 0.5 परसेंट अगस्त के मंथ में। थर्टीन्थ पोजीशन पे जगह बनाई है फोर्ड मोटर्स ने। जुलाई के मंथ में फोर्ड कंपनी ने टोटल सेल्स की थी तीन हज़ार एक सौ उनतालीस यूनिट्स की। वहीं अगस्त के मंथ में ये कंपनी सिर्फ 1508 यूनिट्स ही बेच पाई है। बात करें इस कंपनी के मार्केट शेयर की तो इस कंपनी का जुलाई के मंथ में मार्केट शेयर था 2.0 परसेंटेज का, वहीं अगस्त में जो गिर के पहुंच गया है 0.6 परसेंटेज पे। इसकी वजह यह थी कि लोगों को लगा कि फोर्ड कंपनी इंडियन मार्केट को छोड़कर बाहर जा रही है। ट्वेल्थ पोजीशन पे आई है वॉक्सवैगन। वॉक्सवैगन ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी एक हज़ार नौ सौ बासठ यूनिट्स की और अगस्त के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स रही एक हज़ार छः सौ इकतीस यूनिट्स की। बात करें कंपनी के मार्केट शेयर की तो दोनों ही महीनों में कंपनी का मार्केट शेयर 0.6 परसेंटेज ही रहा। इलेवेंथ पोजीशन पे आई है निसान। हालांकि लोगों को निसान मैग्नाइट काफ़ी पसंद आई, लेकिन उसके बाद भी अगस्त के महीने में इस कंपनी की सेल्स जुलाई के महीने से कम ही रही। अगस्त के महीने में कंपनी ने सिर्फ 3209 यूनिट्स ही बेची हैं और जुलाई के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स थी चार हज़ार दो सौ उनसठ यूनिट्स की। बात करें मार्केट शेयर की तो इस कंपनी का जहां जुलाई में मार्केट शेयर 0.3 परसेंटेज का था, वो बढ़ के अगस्त में हो गया है 1.2 परसेंटेज का। टेंथ पोजीशन पे आई है स्कोडा। स्कोडा ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी 3080 यूनिट्स की और वहीं अगस्त के मंथ में कंपनी की टोटल सेल्स रही तीन हज़ार आठ सौ।
यूनिट्स की। बात करें स्कोडा के मार्केट शेयर की तो कंपनी का जुलाई में मार्केट शेयर था 0.4 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 1.5 परसेंटेज अगस्त के मंथ में। नाइन्थ पोजीशन पे जगह बनाई है एमजी यानी मॉरिस गैरेजेस कंपनी ने। इस कंपनी की जुलाई में सेल्स थी 4225 यूनिट्स की, जो घट के हो गई है 3900 अगस्त के मंथ में। कंपनी के मार्केट शेयर की बात करें तो इस कंपनी का जुलाई के मंथ में मार्केट शेयर था 1.2 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 1.5 परसेंटेज पे। एट्थ पोजीशन पे आई है renault. renault ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी नौ हज़ार सात सौ सतासी यूनिट्स की और अगस्त के मंथ में renault की टोटल सेल्स रही 9,703 यूनिट्स की। बात करें renault के मार्केट शेयर की तो इसका जुलाई के मंथ में मार्केट शेयर था 3.4 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 3.7 परसेंटेज पे। सेवन्थ नंबर पे आई है Honda company. Honda ने सबसे बड़ी सेल्स ग्रोथ अचीव की है अगस्त के मंथ में। जुलाई के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स थी 6055 यूनिट्स की, जो अगस्त के मंथ में पहुँच गई 11,177 यूनिट्स पे। बात करें Honda के मार्केट शेयर की तो जुलाई के मंथ में इस कंपनी का मार्केट शेयर था सिर्फ 3.2 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 4.3 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। सिक्स पोजीशन पे आई है toyota. toyota ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी 13,103 यूनिट्स की और वहीं अगस्त के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स रही बारह हज़ार सात सौ उनहत्तर यूनिट्स की। बात करें toyota के मार्केट शेयर की तो toyota का जुलाई के मंथ में मार्केट शेयर था 2.4 परसेंटेज का, जो बढ़कर पहुँच गया है 4.9 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। फिफ्थ पोजीशन पे जगह बनाई है mahindra कंपनी ने। mahindra लोगों की पहले से ही एक पसंद बन चुकी है। जुलाई के मंथ में mahindra की टोटल सेल्स थी बीस हज़ार सात सौ सत्तानबे यूनिट्स की और अगस्त में mahindra ने बेची हैं पंद्रह हज़ार सात सौ छियासी गाड़ियाँ। बात करें mahindra के मार्केट शेयर की तो जुलाई के मंथ में mahindra का मार्केट शेयर था 5.7 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 6.1 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। फोर्थ पोजीशन अचीव की है किया मोटर्स ने। किया मोटर्स ने जुलाई के मंथ में टोटल सेल्स की थी 15,016 यूनिट्स की, जो बढ़ के पहुँच गई है 16,750 यूनिट्स पे अगस्त के मंथ में। बात करें किया मोटर्स के मार्केट शेयर की तो कंपनी के जुलाई के मंथ में मार्केट शेयर था 4.6 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुँच गया है 6.5 परसेंटेज पे।
August के मंथ में। थर्ड पोजीशन पे आई है टाटा मोटर्स। टाटा की नेक्सॉन लोगों को काफ़ी पसंद आ रही है, जिस वजह से जुलाई के मंथ में टाटा की टोटल सेल्स पहुंच गई थी तीस हज़ार एक सौ चौरासी यूनिट्स पे और अगस्त में इस कंपनी की टोटल सेल्स रही अट्ठाईस हज़ार सत्रह यूनिट्स की। बात करें टाटा मोटर्स के मार्केट शेयर की तो जुलाई के मंथ में कंपनी का मार्केट शेयर था 7.9 परसेंटेज का, जो बढ़ के पहुंच गया है 10.8 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। सेकेंड नंबर पे आई है hyundai मोटर्स। hyundai ने अगस्त के मंथ में टोटल सेल्स की है छियालीस हज़ार आठ सौ छियासठ यूनिट्स की और जुलाई के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स थी अड़तालीस हज़ार बयालीस यूनिट्स की। बात करें hyundai के मार्केट शेयर की तो जुलाई के मंथ में इस कंपनी का मार्केट शेयर था 19.6 परसेंटेज का, जो कम हो गया है और पहुंच गया है 18.1 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। अब बात करें फर्स्ट पोजीशन की तो फर्स्ट पोजीशन पे जगह बनाई है हमेशा की तरह इंडिया की largest car manufacturer Maruti Suzuki company ने। हालांकि इस कंपनी की सेल्स में आपको गिरावट देखने को मिल जाएगी, पर उसके बाद भी इस कंपनी ने फर्स्ट पोजीशन में अपनी जगह बनाई है और अगस्त के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स रही एक लाख तीन हज़ार एक सौ सत्तासी यूनिट्स की। जुलाई की सेल्स की बात करें तो जुलाई के मंथ में इस कंपनी की टोटल सेल्स थी एक लाख तैंतीस हज़ार सात सौ बत्तीस यूनिट्स की। अब बात करें maruti suzuki के मार्केट शेयर की तो सबसे बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा maruti suzuki के मार्केट शेयर में, जहां जुलाई के मंथ में इस कंपनी का मार्केट शेयर था 48.3 परसेंटेज का, वही गिर के पहुंच गया है 39.8 परसेंटेज पे अगस्त के मंथ में। तो दोस्तों finally अब ये देखना होगा कि maruti suzuki कौन सी स्ट्रेटजीज अप्लाई करती है ताकि वो अपने sales figure और मार्केट शेयर्स दोनों ही, दोनों को ही एक नए अचीवमेंट पे ले जा सके। तो बात करें उन companies की जिनका मार्केट शेयर कम हुआ है तो वो है सबसे टॉप पे है maruti suzuki। इस कंपनी का 8.5 परसेंटेज का मार्केट शेयर कम हुआ है। सेकंड नंबर पे आई है hyundai, Honda का 1.5 परसेंटेज का मार्केट शेयर कम हुआ है। और थर्ड नंबर पे आई है फोर्ड मोटर्स, फोर्ड मोटर का मार्केट शेयर कम हुआ है 1.4 परसेंटेज से। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को टैप करना ना भूलें, because the duetube आपको ऐसी ही कार से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वाले वीडियोस प्रोवाइड कराता है। comment section में जाके ज़रूर बताएं कि इन companies में से आपके पास कौन सी कंपनी की गाड़ी है। Thanks for watching my video. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Have a good day.